नमस्ते दोस्तों, मैं सौरभ शर्मा स्वागत करता हूं आपका फिर से एक बार मेरे चैनल पे। तो आज ये जो वीडियो है वो उसके लिए है क्योंकि बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे हैं, कमेंट आ रहे हैं कि भैया डिमोटिवेट हो रहे हैं एग्जाम से पहले, कैसे क्या करना है, स्कोर घट रहा है, पहले बढ़ गया था अभी घट रहा है। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि डिमोटिवेट नहीं होना है और कैसे मोटिवेट रहना है ये भी मैं बताऊं। पहले तो आप सबने जो पढ़ा है वो अच्छे से प्रैक्टिस भी किया होगा, मार्क्स भी घट रहे हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, घटने दीजिए, कितने घट जाएंगे उनसे परेशान नहीं होना है। और सबसे पहले लास्ट डेज में स्ट्रेटजी है। और सबसे पहले मैं एक बात और कहना चाहूँगा, जिन लोगों के हालांकि सबके ही आ गए हैं स्टेटस, तो सब लोग इस वीडियो के कमेंट में अपनी शिफ्ट डाल दीजिएगा, किसकी कौन सी शिफ्ट है, कौन से दिन एग्जाम है। और मोटिवेट रहने के लिए मैं एक बात और कहूँगा, ये लंबा वीडियो नहीं ले जाएंगे, कि जितने एग्ज़ाम के दिन पास आ रहे हैं आप प्रैक्टिस ज़्यादा करिए, प्रैक्टिस ज़्यादा करिए। और एग्ज़ाम से चार पाँच दिन पहले जब आपको लगे कि आप चार पाँच दिन नहीं, जब भी आपको लगे कि आप डिमोटिवेट हो रहे हैं, तो आप सबसे पहले क्या कीजिए कि आप उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के टेस्ट दीजिए जिसमें आप स्ट्रॉन्ग हैं। तो उससे क्या होगा कि जिसमें आप स्ट्रॉन्ग हैं उसका आप मॉक देंगे या उसकी आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप उसमें खुद को बेहतर पाएंगे, बेहतर पाएंगे तो कॉन्फिडेंस डाउन नहीं होगा। ये मेरे साथ भी होता था, तो यही मैंने किया था। आप उसी सब्जेक्ट के मॉक या प्रैक्टिस कीजिए जो आपको बेहतरीन आती है, जिसमें आपको पता है कि इसमें मैं बेहतर स्कोर कर पाऊँगा, चाहे वो रीजनिंग हो, इंग्लिश हो, उसके मॉक ज़्यादा दीजिए। तो इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस लो नहीं होगा। और क्या करना है लास्ट दिन में, एक और एक चीज़ और मैं बताऊँ, एग्जाम से एक दिन पहले, जब आपका एग्जाम है उससे एक दिन पहले बिल्कुल चिल रहना है, बिल्कुल भी कुछ नहीं करना, ना कुछ पढ़ना है, अपने फेवरेट मूवी देखनी है, अपना जो भी है वो देखना है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। और एग्जाम से एक दिन पहले माइंड को इतना रिलैक्स देना है कि अगले दिन वो परफॉर्म अच्छा करे। मैं भी यही करता था, मैं किसी भी एग्जाम के एक दिन पहले बिल्कुल कुछ नहीं पढ़ता था, एक दिन ब्रेक लेके अपने फेवरेट मूवी, वेब सीरीज जो भी देखता था उस दिन, अगले दिन एग्जाम देता था तो काफ़ी अच्छा रहता था। तो यही मैं आप लोगों से कहूँगा, जब भी आपका motivation डाउन हो रहा है, ऐसे मौके दीजिए जिनमें आपके नंबर ज़्यादा आए थे, या उन मौक़ों को देखिए जिनमें आपके ज़्यादा नंबर आए थे, उन मौक़ों को देखिए कि मेरे इसमें इतने आए थे, इसमें इतने आए थे, कहाँ मैंने अच्छा किया था, तो उससे भी आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा। बाकी आप सभी को आपके एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। और इस वीडियो को इतना ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं ले जाएंगे। और I hope कि आप सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, कंटिन्यू करिए और एग्जाम को फोड़ दीजिए। Thank you.